ओके अलो प्रेंट किसे हो आप सब में हुवी शी और आप देख रहें बॉंग टू इन्वेस यूट्यूब चैनल आज के इस वीडियो में हम क्या करेंगे निप्टिया एंड बैंक निप्टिय का कल जो एक्सपारी का दिन है उसमें क्या हो सकता है वो देखेंगे उसके सपो सबसे पहले मिल जाए और हम क्या कि इंडिकेटर पर सीरीज बना रहें बाज में उसमें स्ट्रेटेज ये एड करेंगे और अच्छा रिस्पॉंस मिला तो प्राइज एक्शन भी एड करने वाले तो अगर आपको कुछ लर्निंग करने है तो सिंपल सा तरीका है आप हमारी इस चैनल के साथ जूड़ जाहिए अब हम आ चुके हैं निप्टी के ऑप्सन चेन एनालिसिस डेटा के ऊपर हम कोल साइट से रजिस्टन्स फाइंड करने की कोसिस करेंगे और जो हमारा ये निप्टी है वो क्लोजिंग कहा दिया है बाराजार सो से लेके बाराजार डेट मेरे को बाराजार पे दिख रहा है तो ये बाराजार का लेवल मेरे लिए कल के लिए जो हे सपोट की तरह लगे तो होंगए निप्ति के सपोर्ट फोजिस्टन्स बिल्डकर देखेंगे तो अगर मैरे को ड्र बोजिस्टन आपCharम लौंग पोजिशन बिल्डप हुई दिख रही है तो मैं इसा बोल सकता हूँ कि निप्टी के अप जाने के चांसिस है बार में मैं पूर्ट साइटा जाता हूँ अगर मैरे को पूर्ट साइट हो कि market जाएगा down, तो cold side मेरे को short position build up हुई दिख रही है, ये दो price पे और इसके नीचे भी है लेकिन minus आ रहा है, इसलिए दो ही बोल रहा हूँ, तो इसलिए मैं बोल सकता हूँ कि market जाएगा down, बार में हम put side आ जाते हैं, अगर put side मेरे को short position build up हुई दिखे, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि market जाएगा, तो ये सभी stock price पे आपको short position build up हुई दिखेगी, तो आप ऐसा बोल सकते कि market कल upset जा सकता है, इन simple हमने 4 point देखे, उसमें से एक कुछ नहीं मिला, दो upset के मिले, एक downside का मिला, तो इन simple कल nifty upset moment दे सकता है, लेकिन कल expiry है, तो वो भी एक बात याद रखनी है, मन में जब भी expiry होती है, तो most of the time nifty और bank nifty दोनों तरह को मूद दे सकता है, तो ये हो गया nifty का option chain analysis, अब हम bank nifty का option chain analysis करते हैं, अब हम आ चुक है bank nifty के option chain analysis data के उपर, जो हमारा bank nifty हो, 31,800 से लेकर 31,900 के बीच में कही close हुआ, तो इसमें भी same रहेगा, call site से resistance find करेंगे, put site से support find करेंगे, तो अगर मैं call site देख रहा हूँ, तो मेरे को सबसे ज्यादा UI build-up 32,000 पे दिख रहे हैं, तो ये मेरा कल के लिए resistance की तरह work कर सकता है, बान में में put site आजाता हूँ, तो put site मेरे को सबसे ज्यादा UI build-up 31,000 पे दिख रहा है, तो ये मेरे कल के लिए support की तरह work कर सकता है, अगर मेरे को थोड़ा नस्दिक का support चाहिए, तो मैं 31,500 का अपना support मान सकता हूँ, क्योंकि इदर पे आपको एक अच्छी खासी UI build-up देखने को मिल रही है, तो ये हो गए support and register, अब हम बात करते हैं, बैंक निप्टी कल कौन सा मूद दे सकता है, अगर हम बैंक निप्टी में देखे, अगर मेरे को cold site long position build-up हुई दिखे, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ, कि बैंक निप्टी upside moment दे सकता है, तो मेरे को long position build-up इदर दिख रही है, बात में मैं put site आ जाता हूँ, अगर मेरे को put site long position build-up हुई दिखे, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ, कि market जाएगा down, लेकिन put site मेरे को ऐसी कोई long position build-up हुई नहीं दिख रही है, बात में हम फिर से cold side आ जाते हैं, अगर put site short position build-up हुई दिखे, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ, कि market जाएगा up, तो put site मेरे को short position build-up हुई दिख रही है, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ, कि market के up जाने के chances है, in simple हमने 4 point देखे, इसमें से 1 point में से कुछ नहीं मिला, 2 point upset जाने के मिला, 1 point downside जाने के मिला, तो bank nifty में भी कल upset moment देखने को मिल सकता है, लेकिन ये बात याद रखने है, कल expire ये, तो दोनों तरफ आपको मुँद देखने को मिल सकता है, तो ये हो गए nifty and bank nifty के option chain analysis, अब हम क्या आएक nifty and bank nifty के technical analysis करते हैं और उसके supporting resistance भाइंड करने के process करते हैं, अब हम आ चुके nifty 50 के chart के उपर, तो यहां से हम देखेंगे कौन से कल के लिए resistance रहेंगे, कौन से कल के लिए support रहेंगे, इससे पहले हम आज का performance देख ले थी, तो nifty में पहली candle आपको एक green color की दिख रहें, बाद में यह reverse हो गया, बाद में reverse होके इधर से आपको एक uptrend देखने को मिलाया, इन simple nifty में, आज हमारे कोई support resistance से इसने, मतलब upside जाने का 12,130 के आसपासे, वहाँ से आपको downtrend के signal देता है, तब हम उसमें sort में आएंगे, बाद में हम buy makeup आएंगे, अगर हमें यह क्या है कि अपने zone के पास मिल जाए, जो zone है, वो कौन सा होगा, 12,060 से लेके 12,040 तक वो zone रहेगा, अगर नेप्रिकल down pull दिखाता है, अगर यह zone के आसपास से reversal दिखाता है, तब हम इसमें buying करेंगे, और एक position है, वो देख लेते हैं, अगर यह इसको break करके उपर निकल गया, तब हम क्या करेंगे, अगर break करके उपर निकल गया, थोड़ उपर चला गया, और इस line के आसपास से अगर हमें sell side का signal देता है, तब हम इसमें sort में आएंगे, इन simple चार position बनी है, एक यह support zone के आसपास है, यह आपकी line के आसपास, resistance line के आसपास से नीचे आने का, एक है उपर जाके यह resistance line पे support लेके उपर जाए, और last में है यह जो हमारी rising resistance line उस पे resistance लेके नीचे आए, तो यह आपको सब देखना पड़ेगा, live market में कुछ होता है, तो लेना है, नहीं होता, तो कोई दिक्कत नहीं है, इन simple हमारे support कौन से रहेंगे, resistance कौन से रहेंगे, वह देख लेते हैं, तो 12,130 का level हमारे resistance level की तरह वर्क करेगा, और जो हमार support होगा, वह zone होगा, वह होगा, बारहाजार सांट से लेके, बारहाजार चालिस तक, तो यह हो गए, निप्टी का technical analysis, अब हम देखते हैं, बैंक निप्टी में कौन से हमारे support रहेंगे, कौन से हमारे resistance रहेंगे, तो अब हम चलते हैं, बैंक निप्टी के चार्ट के उपर, बाद में आप देख रहे हैं, जो रजिस्टन्स लाइन, उससे यह क्या है की reverse हो गया, उसको touch करके नीचे आए गया, बाद में फिर से आपको upset moment देखने को मिला, लेकिन वह हमने कैचप नहीं क्या है, हमने यह जो इधर से नीचे आये था, वही हमारा क्या था, सोट मैंने कल भी बोला था, अगर यह लाइन के आसपास से नीचे आता है, तो अब हम इसमें सोट करेंगे, तो यहां से हमारी entry बनती, यह लाइन के आसपास से, तो यह एक ही entry थी जिसमें हमारा सोट सेल था, बाद में अगर buying में होता, तो buying में हमारी entry नहीं आती, क्योंकि हमार और analysis को strictly follow करता हूँ, अगर मेरे को level के आसपास कुछ reversal दिखाता है, तब भी में लेता हूँ, अगर मेरे को कुछ नहीं मिलता है, तो भी में जाने देता हूँ, तो अगर आप कुछ level find करें हो, आप कुछ analysis करें हो, आप उस पे strictly work करो, एसा नहीं होना चाहिए, आपको परी के आयके discipline रखनी होगी, अगर आपको profit में रहना है, तो अब देख लेते कल कौन से हमारे support होंगे, resistance होगे, bank nifty में, तो मान लेते कल nifty open होके, थोड़ा अपर साथ जाने के बाद, फिर से हमारी rising resistance line के आसपास से नीचे आता है, तब हम इसमें salt में आएंगे, बाद में हमारे support की बाद के रहें, मान लेते कल bank nifty down चला गया, और east line के आसपास से, जो है 31,750, उसके आसपास से reversal दिखा के उपर जाने का sign देता है, तब हम फिर से buying में आ सकते हैं, मान लेते इस line को break करके उपर निकल गया, तो हमारा next resistance होगा, वो 32,100 पे होगा, अगर ये 32,100 पे sell में आएंगे, और bank nifty कल इस line को break करके नीचे चला गया, तो फिर हम इस line को देखेंगे, जो हमारी support line है, rising support line, अगर इस पे कुछ reversal बताता है, तब हम इसमें buy में आ सकते हैं, इन simple bank nifty में 4 level है, जो main resistance है, वो है 32,100, बाद में support की बारे, तो main support है, वो 31,750 है, बाद में rising support and resistance line draw किये, अगर हमें वहां पर भी कुछ मिल जाता है, तब भी हम वहां buy या sell कर सकते हैं, तो ये था हमारी और से nifty and bank nifty का technical and option chain analysis, अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो, तो प्लीज जारो like, comment and subscribe कर देना, आप like, comment and subscribe कर देना, आप like, comment and subscribe कर देना, आप like, comment and